बिग बॉस 17 से पिछले हफते बाहर हुई एश्वरिया सर्मा अब भी काफी सुर्ख्यों में बने हुई हैं शो से बाहर आने के बाद एश्वरिया ने कई इंट्रिवूस दिये और इस दवरान उन्होंने सभी कंटेस्टेंट को लेकर बात की इतना ही नहीं उन्होंने अपने पती नील भट के साथ शो में हुई लड़ाई पर भी खुल कर बात की अब हाली में एक इंट्रिवू में एश्वरिया सर्मा ने बताया है कि उन्हें काफी डर लग रहा था कि ससुदाल वाले उनके साथ कैसा रियक्ट करेंगे बॉलिवूड लाइब से बात करते हुए एश्वरिया सर्मा ने कहा सबको पता है कि नील थोड़ा सोच समझ कर रियक्ट करते हैं नील को लोगों के सामने जगरना पसंद नहीं है और मैं तो फट कर बोल देती हूँ तुरंट इससे क्या लगता है कि पत्नी जगरती है और पती चुप रहता है वा उसे दबाकर रखती है जो चीज मम्मी पापा ने भी नहीं देखा है हमारे हम उनके सामने नहीं जगरते हैं कमरों में लड़ाई होती है तो मुझे लग रहा है कि मैं उन्हें भी गलत दिख रही होगी तो हाँ मेरे मन में ये डर रहता था कि वह कैसे react करेंगे क्या बोलेंगे हमें लेकर देखते हैं अब नील के परिवारवारे कैसा react करते हैं वैसे फिलाल एश्वरेया इंट्रिवूज में बीजी हैं वहीं बीती साम उनके दोस्त ने एक्ट्रेस का बीलेटेट बड़ दे सेलिबरेट किया अभी वह ससुदाल वालों से नहीं मिली हैं और उनका रियक्शन भी उनको नहीं पता चला है बता देख कि जब शो में सलमान खान ने एश्वरेया की कलास लगाई थी तब एक्ट्रेस ने पते निल पर अपना गुस्सा निकाला था इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कॉमेंट कर हमें जरूट बताएं बॉलिवुड और एंटर्टेन्मेंट की खबरों के लिए देखते रहे ये एबी भी एंटर्टेन्मेंट